आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। Reliance is ready to take over. बहुत बढ़िया खबर है, खबर की बात करेंगे और उसकी समीक्षा की जाएगी, क्या होगा इंप्लीकेशन इस खबर का मंडे के दिन। देखिए, reliance अभी तक अनऑफिशियली सारी मदद कर रहा था Future Group की, बट अब यहां पर ऑफिशियल लेटर्स मिलने शुरू हो गए हैं, which we call offer letters, जो कि Future Group के एम्प्लॉयज को दिए जा रहे हैं। क्या होगा आगे Future Retail का भविष्य, आइए चलकर समझने की कोशिश करते हैं। तो देखिए, यहां पर Reliance has made offers to quite a few employees, और इसमें सिर्फ बिग बाजार के ही स्टोर नहीं, काफी बड़े लेवल के स्टोर्स भी इंक्लूडेड हैं। तो Future Retail के सारे स्टोर्स के मेंबर्स को यहां पर ऑफर दिया जा रहा है। जैसा हमने आपको पहले बताया था, पिछले हफ्ते reliance की सीनियर मैनेजमेंट ने ट्रेनिंग की कंप्लीट की है अपने टेक ओवर के लिए, और अब ये फ्राइडे की इवनिंग की न्यूज है कि यहां पर Future Retail के एम्प्लॉयज को ऑफर लेटर दे दिया गया है, चाहे तो वो reliance रिटेल में ज्वाइन कर सकते हैं। क्या वो एक्सेप्ट करेंगे? देखिए, जॉब सिक्योरिटी सबसे इंपॉर्टेंट होती है, घर में रोटी जरूरी होती है, तो ये डेफिनेटली लेटर्स एक्सेप्ट किए जाएंगे, क्योंकि उनको नहीं मालूम है आगे क्या होगा भविष्य Future Group के साथ में। तो अगर किसी वजह से एनसीएलटी में चला जाता है तो उनकी जॉब की प्रॉब्लम होगी, उनको सेफ, उनको पे नहीं मिलेगा, और यहां पर अगर ऑफर दिया जा रहा है तो वो डेफिनेटली एक्सेप्ट करेंगे। अब स्टोर्स का क्या होगा? जो स्टोर्स बने हुए हैं उनके ऊपर क्या यहां पर ब्रांड चेंज होगा, या ये इसको स्पेसिफिकली बताएंगे कि हम जो ऑफर है वो सारे के सारे एज it is store को कन्वर्ट करेंगे। तो ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है यहां पर, क्या ब्रांड वैल्यू उसकी reliance रिटेल में चेंज की जाएगी या वो Future Retail की तरह से ही रखा जाएगा? तो ये क्लैरिटी अभी नहीं आई है, इसके लिए ऑफिशियली मेल रिस्पॉन्स किया हुआ है, but we have not got a response for Future Retail as well as from Reliance Industries. तो यहां पर जो इन्वेंट्रीज थी, देखिए पहले भी आपको पता होगा, हमने कई बार अपने वीडियो में बताया है ये बात कि यहां पर काफी सारे जियो मार्ट से ऑर्डर आ रहे थे। जो हमारे फ्रेंड्स सर्कल या फिर जैसे भी हमारे पास न्यूज आती है, वहां पर एम्प्लॉय बता रहे हैं कि जितना भी स्टॉक्स में सामान आ रहा है 90% सामान जियो मार्ट से आ रहा है। उसका रीजन क्या है? क्योंकि Future Retail अपने वेंडर्स का पेमेंट नहीं कर पाया था, जिसकी वजह से वेंडर्स ने उनको ऑफर देना बंद कर दिया है, और यहां पर जो भी सप्लाई चल रही थी वो जियो मार्ट के थ्रू आ रही थी।
जो हमारे हिसाब से is not a surprise at all, क्योंकि देर सवेर से ये स्टोर reliance के पास जाने ही है, एम्प्लॉय reliance के पेरोल में जाने ही है, तो Reliance is trying to help out as much as possible. और यहाँ पर जो भी इनके साथ में कार्रवाई की गई है, अब ये उम्मीद लगाई जाएगी कि यहाँ से इसको मदद की जाएगी और Future Retail के ड्यू भी ये हेल्प करेंगे पे करने के लिए। अब एनसीएलएटी का आपको पता ही होगा, पिछले वीडियो में हमने अपडेट किया था। यहाँ पर Future Group का तर्क प्रस्तुत किया जाएगा मंडे के दिन, और उनका Amazon ने जो आर्ग्यूमेंट प्रस्तुत किया है that is the same response what they have given earlier. तो उसमें कोई नई बात नहीं है। उन्होंने कहा है कि CCI इस डील को अब दो साल के बाद कैंसिल नहीं कर सकता है। अरे भाई, CCI always forward looking authority, और अगर आप गलत फैक्ट्स प्रस्तुत करेंगे they have full right to cancel, और इसके अलावा पेनल्टी भी देनी पड़ेगी आपको। तो देखिए, Future Retail के बारे में हमारी चैनल ने आपको शुरुआत से बताई है कि this is going to be very good company, Reliance is trying to help, take over is a positive news. क्या ये कई कई मित्रों ने पूछा है क्या ये अच्छी खबर मानी जाएगी? जी हाँ, ये एक अच्छी खबर मानी जाएगी। और मंडे के दिन क्या होगा इसका इंप्लीकेशन, आइए जरा चलकर समझते हैं। तो यहाँ पर जैसा हमने आपको बताया, ये इंक्लूड करते हैं बिग बाजार के signatory stores and other stores जो कि reliance के साथ जा रहे हैं। और यहाँ पर this is a official news told to Times of India newspaper with senior executive close to the development. तो ये अब ऑफिशियल न्यूज बन चुकी है कि दी स्टोर विदाउट ब्रांडिंग के साथ में इनको ऑपरेट किया जाएगा। अब इसमें एडवांटेज क्या है, देखिए ये चीज समझिए, सारे स्टोर को रीब्रांड नहीं किया जाएगा। आपको बात समझनी है, व्हाट डज इट मीन कि deal is almost very near to the closing, जो कि इसको यहां पर एक पॉजिटिव टेरिटरी में लेके आएगी हमारे हिसाब से। एनसीएलटी का हियरिंग अभी भी चल रहा है और मंडे के दिन अब ये फास्ट ट्रैक पर वहां पर डिस्कशन हो रहा है और उम्मीद लगाई जाएगी कि CCI ने जो कैंसिल की है deal that will continue as is, और यहां पर इनको पेमेंट की पेनल्टी भी देनी पड़ेगी। CCI is ready with argument और उन्होंने कहा है कि जो हमारे पास डॉक्यूमेंट भेजे गए थे उसमें क्लियर कट नहीं बताया गया था कि ये स्ट्रेटेजिक नेचर है, अदरवाइज इनको आरबीआई एंड गवर्नमेंट का अप्रूवल भी चाहिए था इसके लिए। तो कैन दे डू इट? हमारे हिसाब से yes, Reliance Industries can definitely take care and provide this kind of take over. Amazon क्या ऑब्जेक्ट कर सकता है यहां पर? देखिए, Amazon खुद ही अपनी लगाई हुई आग को बुझाने की कोशिश कर रहा है, उसको खुद से अब 200 करोड़ का पेनल्टी देनी है और साथ-साथ में फ्यूचर कूपन के शेयर से हाथ धोना पड़ेगा। तो ये ब्रांड वैल्यू जो है वो एक रीजनल लेवल पर है। कहीं पर लोग बाग अगर वहां पर का अच्छा वैल्यू बनता है in terms of near competition, तो वो उसको मेंटेन करेंगे। कहीं पर जहां उनके हिसाब से उसको स्टोर को चेंज कर देना चाहिए reliance रिटेल में, वो वहां पर कर देंगे। तो ये सिलेक्टेड स्ट्रेटेजी बना रही है reliance. पहले बताया गया था कि सारे के सारे store as it is Future Retail के as it is with brand value of Big Bazaar रहेंगे, but it may not be the case now, और वो उसको चेंज कर सकते हैं। कोर्ट केस का क्या हुआ, हु विल ऑब्जेक्ट? देखिए अब बात समझिए, क्या यहाँ पर इसको कोर्ट केस में लेके जा सकते हैं? Amazon ऑलरेडी आठ केसेस चल रहे हैं कोर्ट केस में, हाई कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर कर दिया है आप पहले सबसे पहले फास्ट ट्रैक पर एनसीएलएटी का क्लियरेंस लेके आइए, तभी हम आगे और केसेस को एंटरटेन करेंगे, जो हमारे हिसाब से एक सही बात है। और इनको दो सौ दो करोड़ की जो पेनल्टी देनी है वो भी एक चैलेंजिंग पोजीशन बन जाएगी इनके लिए। How will market react on Monday? हमारे हिसाब से मार्केट एक पॉजिटिव थम्स अप देगा इस न्यूज को, पर जब तक एनसीएलएटी का क्लियर रिजल्ट नहीं आता है, डू नॉट एक्सपेक्ट कि ये सत्तावन के ऊपर जा सकता है। कल हमारी उम्मीद है मंडे के दिन कि ये शायद अभी बंद होते होते पैंतालीस पर बंद हुआ है, पैंतालीस पचपन के आसपास, और उम्मीद लगाई जाएगी कि कल जब ये बंद होगा तो शायद सैंतालीस के आसपास ये सैंतालीस के ऊपर ट्रेड करेगा, but it may not go above fifty seven कल की न्यूज के बेसिस पर, अनलेस अनटिल एनसीएलटी का पॉजिटिव रिजल्ट आए। तो मंडे को एक्सपेक्टेशन है कि ये सैंतालीस और सत्तावन के बीच में सेफली ट्रेड करना चाहिए और यहां पर ही इसी के बीच में क्लोज करना चाहिए। We will keep you posted जैसा भी होगा, और अगर कोई स्पेसिफिक क्वेश्चन है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में डालिए। चाहे तो चैनल फ्री सब्सक्रिप्शन है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। किसी स्टॉक के क्या होंगे बाइंग लेवल, क्या होंगे शॉर्ट टर्म के target, जानने के लिए आपके एक्सक्लूसिव सर्विस है। आप चाहें तो फिफ्टी नाइन रुपीज के चार्जेस पर पेड मेंबर बन सकते हैं। Please consult your financial advisor. Training के लिए मेल ड्रॉप करें। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।